हेलो जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल naukari tak पे। आशा आप अच्छे होंगे, फिलहाल आप चिंतित होंगे और परेशान होंगे ये Paper Leak मामलों को लेके। बीते दिन आपको पता है कि बीपीएससी ने साफ शब्दों में कह दिया कि Paper Leak नहीं है। अगर Paper Leak हुआ है तो बिहार के जो पुलिस विभाग कहे तो आर्थिक अपराध इकाई, उनको साफ शब्दों में कहा है कि आप साक्ष्य लाइए, साक्ष्य, यानी सीधे शब्दों में कहे इतना साक्ष्य देने के बाद भी बिहार आयोग यानी बीपीएससी आयोग को पता ही नहीं चल रहा है कि Paper Leak हुआ है या नहीं। <clears throat> पूरा बिहार ही नहीं बल्कि पूरा भारत जानता है और भारत के प्रतिष्ठित चैनलों पे भी दिखाया जा रहा है कि Paper Leak हुआ है, लेकिन बिहार सरकार मानने को तैयार नहीं है, क्योंकि अगर आयोग ये मान लेती है कि Paper Leak हुआ है तो सरकार में बैठे हुए जो एनडीए सरकार है उन पे जांच हो जाएगी और कितने सरगना इसमें पकड़ाएंगे ये आप भी जानते हैं। यानी संलिप्तता ऊपर से नीचे तक, नीचे से ऊपर तक है। आप कल बयान भी सुने होंगे <clears throat> किनका, तेजस्वी यादव और आदरणीय उप मुख्यमंत्री फिलहाल अभी जो है माननीय सम्राट चौधरी जी, उन्होंने साफ शब्दों में क्या, क्या दिमाग खराब है क्या, यानी तेजस्वी बाबू के पलटवार पे उन्होंने कहा कि उनका दिमाग खराब है क्या। अगर दिमाग तो हम लोगों का खराब कर दिया गया कि आपका Paper Leak कराया जाता है और फिर आप हम सभी को मूक दर्शक बना दिया जाता है। आप आए दिन पेपर में दिया हुआ है, आप सब कुछ देख रहे होंगे। भास्कर का ये न्यूज है, बीपीएससी शिक्षक बहाली Paper Leak का मामला एसआईटी गठित हो चुकी है। ग्रामीण कार्य विभाग के अकाउंटेंट ने कराया Paper Leak, <clears throat> कुछ दिन पहले जेल से छूटा था। <clears throat> ये मामला क्या है इस पे हम नहीं जाएंगे, मैंने इस पे कुछ लिखा है। वाकई में हम सभी का दिमाग खराब कर दिया गया है। सम्राट चौधरी अगर बोले दिमाग खराब है क्या, उन्होंने साफ तेजस्वी यादव को कहा, लेकिन उनका तेजस्वी यादव का नहीं है, दिमाग तो हम लोगों का खराब है। और हम सभी को लग रहा है कि हम लोग पता नहीं मोदी के नाम पे वोट देते हैं और हम सभी देते भी हैं, मोदी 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 के नाम पे वोट दे देते हैं। यानी हम सभी का लोकतंत्र, यानी हम सभी का जो एक अपना आजादी है उसको छीना जा रहा है। अगर आप विरोध प्रदर्शन भी करते हैं तो आपको जेल में ठूस दिया जाता है और उसके बाद आप पे केस बनाया जाता है, लेकिन वही नेतागण अगर आंदोलन करते हैं तो उस पर कोई केस नहीं होता है। बीते दिन आपको पता होगा जब विपक्ष में भाजपा थी, उन्होंने आंदोलन भी की थी, उस समय लाठीचार्ज किया गया, सभी नेताओं को पीटा गया, तो किन्हीं नेताओं पे कोई केस नहीं हुआ। लेकिन वही जब विद्यार्थी जब पटना के गर्दनीबाग से कहीं आंदोलन करते हैं तो उस पर केस ठोका, केस ठोका जाता है, उनको जेल में डाला जाता है, क्योंकि भविष्य में वो फिर से खड़ा नहीं हो पाए। इसीलिए विद्यार्थी भी घर से नहीं निकलते हैं। अगर आज आंदोलन भी होता है शांतिपूर्ण तरीके से, मैं जानता हूं, यह हम नहीं, कल दिलीप दिलीप जी भी बोल रहे थे, जब आंदोलन होता है तो बच्चे घर से नहीं निकलते हैं, वाकई में नहीं निकलते हैं।
और इसका परिणाम ये होता है कि हम आपकी आवाज़ को नहीं सुना जाता है। फ़िलहाल हम डिजिटल माध्यम से आपकी आवाज़ को बुलंद करने का काम कर रहे इतना ही कहेंगे, एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिए सर, नहीं तो बिहार में हाहाकार मच जाएगा। क्या आपकी बातों से और हमारी बातों से सहमत होंगे? मैं भी जानता हूँ कि paper leak हुआ है, जितने साक्ष्य मुझे मिले, लेकिन बीपीएससी को कौन सा साक्ष्य चाहिए मुझे भी पता नहीं चल रहा है। अगर आपके पास साक्ष्य है तो आप कमेंट के माध्यम से भेजने का प्रयास कीजिएगा। आप देखिए ना, यहाँ देखिए, आमने सामने ईओयू और आमने कौन है? सामने में ईओयू है और सामने में बीपीएससी है, दोनों में चल रहा है। मामले की जांच के बाद ईओयू ने माना कि प्रश्न पत्र लीक हुआ है, यानी बिहार की जो सबसे बड़ी आर्थिक अपराध इकाई है, जिन्होंने मनीष कश्यप तक को सजा दिलाई थी, तब बिहार सरकार बात मान ली, लेकिन आज जब ईओयू ने कहा कि प्रश्न पत्र प्रश्न पत्र लीक हुआ है, तो फिर आयोग क्यों नहीं मान रहा है? इसका सीधा सा मतलब है कि सरकार में कहीं ना कहीं सभी मिले हुए हैं। नेताओं के बच्चे या चच्चा भतीजा, नेताजी चच्चा होंगे, उनके भतीजा कहीं शिक्षक बन जाएंगे। हो सकता है मामला कुछ भी हो सकता है, मैं किन्हीं का नाम नहीं ले रहा हूं, ऑन रिकॉर्ड में बोल रहा हूं। क्योंकि आम आदमी के बच्चे, इस किसान बेरोजगार के बच्चे, गरीब के बच्चे के पास 10 लाख 20 लाख रुपया नहीं हो सकता है, मैं रियलिटी बोल रहा हूं। तो हम आप कहां से सेटिंग करवाएंगे, आप बताइए। ईओयू ने बीपीएससी को जांच रिपोर्ट सौंप दी है, यानी आर्थिक अपराध इकाई ने बीपीएससी को सौंप दिया। हालांकि बीपीएससी की ओर से जारी प्रेस रिलीज में दावा किया गया, यानी बीते दिन जो प्रेस रिलीज की है बीपीएससी ने, उन्होंने दावा किया कि 16 मार्च को ईओयू ने कथित प्रश्न पत्र लीक की जांच रिपोर्ट दी है, पर उसमें ठोस साक्ष्य नहीं है। यानी भाई कैसा साक्ष्य चाहिए? यानी बीपीएससी बोल रही है आयोग को प्रश्न पत्र लीक होने की सूचना 15 मार्च को अढ़ाई बजे मिली है। आयोग बोल रहा है कि हमको paper leak की मामला अढ़ाई बजे मिली है। तब पहली पाली की परीक्षा समाप्त हो गई थी, 12 बजे समाप्त हो चुकी थी। दूसरी पाली की परीक्षा अढ़ाई बजे शुरू हो चुकी थी। आयोग ने ईओयू से ईओयू से ठोस साक्ष्य की मांग की है। ठोस साक्ष्य मिलने के बाद इस परीक्षा के संबंध में आयोग कोई फैसला लेगा। वाह रे वाह, ईओयू का दावा क्यों मजबूत है? यानी ईओयू क्यों बोल रही है कि मैं सही हूं, लेकिन आयोग नहीं मान रही है। छापेमारी में अभ्यर्थियों के पास से पेन ड्राइव मिली थी, पेन ड्राइव का प्रश्न पत्र व आंसर मेल कर गया है। वाह, यहां तक कि ईओयू का सब कुछ साफ शब्दों में कह दिया कि प्रश्न पत्र और आंसर की सेम मिल रहा है, तो फिर आयोग को क्या दिक्कत है? आयोग का किससे साठ गांठ है? अरे आदरणीय उप मुख्यमंत्री साहब, दिमाग खराब किसी का नहीं हुआ है, दिमाग खराब आपने कर दिया है सभी बेरोजगार अभ्यर्थी को। जब आप सत्ता में नहीं होते हैं, जब आप बेसत्ता होते हैं तो आप आवाज उठाते हैं, और जब सत्ता पे आप बैठ जाते हैं तो मलाई खाने का काम करते हैं। और आप सभी अभ्यर्थियों से कहेंगे अब भी जाग जाइए, इलेक्शन का समय है, मुद्दा गरमाया हुआ है, अगर इससे भी न माने तो आपके पास एक हथियार है, आपका अंगूठा। अंगूठा दबाइएगा। मैं अब भी बोल रहा हूं, मैं किसी पार्टी पॉलिटिक्स से नहीं बोल रहा हूं। बिहार में आपको पता है, एक बार अपने मन से एक आता है नोटा, नोटा दबा देना, नोटा।
किसी पार्टी को मत देना, सभी चोर हैं। आप बस नोटा दबा के आना, नोटा। प्लीज एक बार ये करके देखिए आप, बहुत संतुष्टि मिलेगी आपको। नहीं तो इलेक्शन खत्म होगा, फिर बहाली आना खत्म। रियलिटी बोल रहे हैं, कोई बहाली नहीं आने वाली है। एक बहाली ये हुई, ये भी फंस गया, इसके बाद आपका विधानसभा का चुनाव है, उसमें जो आना होगा आएगा, इसके बाद चार साल नहीं दिखेगा, बिल्कुल नहीं दिखेगा। ये कोई भ्रामक मैं नहीं फैला रहा हूं। अगर ऐसी बात है तो फिर एग्जाम कैंसिल क्यों नहीं होगा है? पूरा दुनिया एबीपी न्यूज आज तक सब पे चल रहा है कि एग्जाम माने Paper leak हुआ है, तो फिर आयोग क्यों नहीं मान रही है? आयोग को क्या चाहिए? आयोग को क्या चाहिए? आयोग ये कह दे कि ऊपर से आदेश है कि हम कैंसिल नहीं कर सकते, सीधे क्यों नहीं कह देती है कि ऊपर से आदेश है? तो ऊपर कौन बैठे हैं आप ही जानते हैं, बिहार के प्रदेश के मुखिया आदरणीय नीतीश बाबू बैठे होंगे। मैं उनसे भी कहना चाहूंगा, चाचा आप ध्यान दीजिए, चाचा आप में सभी का विश्वास है, आपका जन विश्वास रहेगा, लेकिन आप भी पता नहीं क्या हो गया, किनके साथ आप बैठ गए कि आपकी स्थिति ऐसी हो गई कि जो आप कुछ फैसला नहीं ले पा रहे। वाकई में जीतन राम मांझी ने कहा था कि आपको कोई गलत दवा खिलाया जा रहा है, हो सकता है मैं भी, तो ये हम कहना चाहेंगे। और हम आप कुछ नहीं कर सकते, हम आप बस एक ये मुहिम छेड़ सकते हैं, लेकिन मुहिम तब भी सफल होगा जब आपकी एकता एकजुटता दिखेगी, और यहाँ पे नहीं दिखेगी, यूट्यूब पे तो आप देख लेंगे, घर बैठे भी न्यूज देख लेंगे। ये न्यूज लाने का मकसद ये नहीं है कि आपको मैं न्यूज दिखा दूं, ये मकसद ये है अगर कैंसिल नहीं होता है तो जो भी कदम उठाना है आपके टीम के द्वारा सही तरीके से आप उठाइए, naukari tak आपका साथ देगा, आपका सहयोग देगा, बिल्कुल सौ परसेंट देगा। लेकिन जो लोग पूरा वीडियो नहीं देखते हैं, बोलते हैं आप साथ नहीं देंगे, बिल्कुल साथ देंगे, हमेशा थे हैं और रहेंगे, इसके लिए चाहे जो भी हो जाए। बिल्कुल आप आंदोलन की बात कर रहे हैं, शांतिपूर्ण तरीके से बात कर रहे हैं, बिल्कुल बात कीजिए, लेकिन हम डेट नहीं कर सकते हैं। आप डेट तय कीजिए, उस डेट में आपके साथ हम खड़े रहेंगे, इतना मैं वादा करता हूं। दूसरों को, दूसरे पेपर में देखिए आप, यहाँ देखिए, ये हिंदुस्तान का शिक्षक भर्ती परीक्षा के प्रश्न पत्र आउट मामले में की जांच एसआईटी करेगी। Paper leak, बीपीएससी ने ईओयू से मांगा साक्ष्य, अब कैसा साक्ष्य दे बताइए? इसका मतलब कोर्ट में जाएगा मामला, मामला जब कोर्ट में जाएगा तो पेचीदा होगा, बहाली फंसेगा, सौ परसेंट ये बहाली फंसाने का तरीका है। आप सीधे शब्दों में एग्जाम कैंसिल कीजिए, इसके बाद कोई दिक्कत नहीं है, फिर से एग्जाम ले लीजिए, इसमें क्या त्रुटि है आपको, क्या दिक्कत हो गई है? आप देखिए ना, आयोग ने कहा ईओयू ने परीक्षा समाप्त होने के बाद सूचना दी, यानी बीपीएससी आयोग बोल रही है कि ईओयू आर्थिक अपराध इकाई एग्जाम खत्म होने के बाद दी। अरे मेरे भाई दी तो आप सीधे तो एग्जाम बच्चे को उठा के आपके पास तो नहीं ला देगी। इतना बड़ा साक्ष्य दे गई है, वो तीन दिन दो दिन पहले ही लीक हुआ था, चौदह को तो पूरा लीक था, वो साक्ष्य इकट्ठा की है और साक्ष्य आपको दिया भी गया है, लेकिन आयोग आप नहीं मान रहे हैं तो इसमें हम आप क्या कर सकते हैं। लेकिन आप सभी को चुप नहीं बैठना होगा, आप और ट्विटर पे ट्वीट करते रहिए, आप ट्विटर पे ट्वीट करते रहिए। यही सब मामला है, आए दिन आप पेपर में भी देख सकते हैं, बिहार झारखंड के कई जिलों में हुई थी छापेमारी।
जांच में जुटी एसआईटी, गिरफ्तार गैंग के सदस्यों को रिमांड पर लेके होगी पूछताछ। ये तो हमें भी पता है पूछताछ, तो पूछताछ कब तक कीजिएगा आप? अगर पूछताछ कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप, आप एग्जाम को कैंसिल कर दे तो अच्छा होगा। ये एक बिहार के अड़तीस जिला के तरफ से टीआरई थ्री के अभ्यर्थियों की तरफ से बोल रहे हैं, ये कोई मजाक नहीं होगा सर। प्लीज आप एग्जाम कैंसिल कीजिए, ये हम नहीं बोल रहे, ये पूरा बिहार बोल रहा है। आप कैंसिल, एग्जाम कैंसिल हो, ये पूरा बिहार बोल रहा है। इसलिए नहीं किसी को शौक नहीं है एग्जाम कैंसिल कराना, क्योंकि उनके भविष्य की बात है। एग्जाम को कैंसिल कीजिए और इसके बाद आप सर री एग्जाम लीजिए, कोई मामला नहीं होगा, री एग्जाम आप ले लीजिए। क्या मैं गलत बोल रहा हूँ? आप बताइएगा। मैं आपके लिए आवाज़ भी उठा रहा हूँ, बस आपका सहयोग चाहिए। और वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए कि naukari tak सर आपके साथ है, बिल्कुल naukari tak सर आपके साथ खड़ा रहेगा। naukari tak जो आपके यूट्यूब चैनल पर जो आप वीडियो देख रहे हैं आपके साथ है, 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 पहुंचा दीजिएगा। मैं आपको मिलूंगा। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।